करनाल पूलिस ने बड़ी सफलता हासिल करते हुए पेट्रोल पंप के लुटेरों को काबू कर लिया है करनाल पूलिस द्वारा पिछले जुलाई महीने में 27 व अठाइस को लगातार दो दिन हुई पेट्रोल पंपों की वारदात की गुथी को परदाफाश करते हुए आरोपियो को गिरफतार करने में सफलता प्राप्त की गई है यह जानकारी एसपी सुरेंदर सिंग भोरिया ने अपने कारियाले में एक प्रेस कॉंफरेंस बुलाकर पत्रकारों को दी उन्हेंने बताया कि पिछले जुलाई महीने में 27 व अठाइस तारीक को करनाल के सक्षम पेट्रोल पंप व घरोंडा के राना पेट्रोल पंप पर आरोपियो द्वारा डिसकवर व सप्लेंडर मोटरसाइकल पर सवार होकर पेट्रोल पंप से कैश लूटने की वारदात को अंजाम दिया गया था जिसमें शक्षम पेट्रोल पंपर एक गोली भी एक विक्ति को लगी थी सुरेंदर सिंग भोरिया ने बताया कि पूलिस द्वारा इस मामले को गंभीरता से लेते हुए पूलिस की टीमें गठित की गई थी जीनों ने कड़ी मुशकत के बाद को 20 अगस्त तक रिमांट पर लिया गया है इस दोरान उनसे वारदात में प्रियोक किये गए कपड़े वर इवोलवर लूटा गया कैश वो अन्य जानकारी हासिल की जाएगी यहां हम आपको बता दे कि पिछले दिनों करणाल में हुई लगातार दो दिन पेट्रोल पंप की वारदातों से शेहर में हाईवे पर डर का महोल व्याप्त हो गया था जिसको देखते हुए करणाल एस पी ने ततपरता दिखाते हुए पेट्रोल पंप लुटेरों को गिर इन दो दिन दो लगातार वारदात हुए थी जिसमें मोट सैकिल पे जो स्कफल्ड फेस के साथ तीन लड़कों ने दो जगए वारदा थी और जो एक पहली वारदात हुए थी उसमें सक्षम पे टोल पंप जो नमस्ते चॉंप के पास है वहां से तीन लड़के मोट सैकिल तीनों ने अपना फेस परने से कवर कर रखा था और एक लड़के के पास पिस्टल था और एक लड़के के पास नाइफ था उसने नाइफ से यह जो बैग जो आपने अभी देखा इसकी तनी काट के उस बैग को छीना फिर जाते वे एक फायर किया जो एक व्यक्ति उसमें गायल भी हुआ और जो दूसरी वार्दात अगले दिन संडे को 28 तारीफ को राना पेट्रोलपम जो घरंडा थाना शेत्र ने पड़ता है वहाँ वार्दात हुई वहाँ से इन्होंने जो मैनेजर का रूम था अंदर जाके और 70 लाग रुपे की इन्होंने कैश की लूट क प्रसों इसमें हमें एक लड़का इसमें अरेस्ट किया गया और शेये टू की टीम ने काफी मेहनत करके इसमें कामियभी हासिल की य प्रिंप लड़का है बीड बडावला गाउं जो का रहने वाला ये निगदू थाना शेत्र में पड़ता है इस लड़के को परसों अरेस्ट किया गया शाम को और जो दूसरा लड़का है विशाल, ये गुंदर गाउं का रहने वाला है, इसे कल एक बजे सेक्टर बारा से अरेस्ट किया गया, अरेस्ट करने के बाद इनको कल पेश करके इनका पुलिस रिमांड लिया गया, पुलिस र इन्होंने अलग-अलग motorcycle दोनों वार्दत में यूज की थी, जो पहली वार्दात थी, सक्षम पेट्रोल पंप की, उसमें discover, उसमें splendor motorcycle यूज होई थी, और जो दूसरी वार्दात थी, उसमें discover motorcycle यूज होई थी. जो इन्होंने बता दिया है, जो नाइफ है, और जो नाइफ है, एक पिस्टल और है, जो इन्होंने पहने हुए थे, वो भी इनसे बरामत करने है, वो दूरिंग रिमार्ड इनसे रिकवरी की जाए है. साथ साथ जो तीसर लड़का है, उसका नाम भी सपष्ट हो गया है, वो पवन जो लड़का है, वो समालखा का रहने वाला है, वो अलड़ी 302 के केस में convicted है, विसार जेल से पेरोल पे आया था, पेरोल जंप कर रेखी है, उसे भी जल्द तीन दोवारा गिरफतार किया और जो कपडे पहने थे, वो सारा CCTV फूटेज से, हमने काफी इसमें टेखनीकल इंवेस्टिगेशन जो एविडेंस है, वो भी कलेक्ट लिया है, पहले भी जो है, आप में वेरिफाई कर रहे हैं, अलवड़ी जो विशाल अड़का है, उसके खिलाफ तीन मुकदमे स्नैच और और भी वार्दात खुलने की इंसे, गरुणडा में एक्चुल कॉंस्कुरेसी में टिनों थे, लेकिन जो फूटेज आई थी, वो दो कि आई थी, एक तो विशाल था, जो अंदर गए थे और दूसरा पवंध था, जो अन्दर गए थे, और दूसरा पवंध था, जो ज जाकु से बैक काटा था, वो विशाल में काटा था, और जो गोली चलाई थी, वो फवंध में चलाई था, शादी शुदा है, वो अभी हम चेक कर लेंगे, अब एक और ये कर लें पहले, इसके बाद हो कर लेंगे, सरी, इन से क्या-क्या बरामद हुआ है, इन से आप जैसे के अंदर कैश था, इन्होंने कटर से वो जो उसकी तनी काट के, जो दिख भी रहा है वीडियो में क्लियर, अभी ये रिकवरी हुई है, बाकि जो उस दिन्होंने कपड़े पहने थे, जो एक और वैपन है, वो भी इन्होंने बता दिया है, कहा रखा है, सर, ये शरयाम जै इसे नमबर से वो इन्होंने लगाई थे, वो अलग है, उसमें फोटेज आई हुई है, वो एक अलग मैटर है, ये तो इनके लावा इन्होंने और भी कई जगे प्लान कर दी, जो अभी पूस्टाज में बताया है, इन्होंने असंद में भी एक वारदात करनी थी, एक और लेकिन क्योंकि उसने पेटोलिंग बढ़ गई थी, तो इन्होंने बताया कि वो मौका इनको लग नहीं पाया, अधरवाई इनका जो प्लान था कि लगातार वारदात करके फिर इन्होंने कहीं दूर किसी जगे जाना थी, जल्दी इसने ट्रेसाउस किया है, बड़ी काम्य कुछीजे उसमें मीडिया में नहीं बताई जा सकती थी, लेकिन काफी कॉपरेट किया हो थी, वारदा तो जो है वो हो गई, प्रिवेंशन तो आप मेजर नहीं कर सकते, कितनी प्रिवेंट हुई ना उसका नहीं कोई रिकॉर होता है, ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के ल प्रेल आइकोन को दबाए